मार्केट के तुरंत खुलने के बाद सबसे पहला हमारे मन में सवाल आता है कि हमें किस दिशा में जाना चाहिए या मार्केट का आज का दिशा क्या है। देखिए, यहाँ पे एक मैं आपको चार्ट दिखा रहा हूँ कि लोग सबसे बड़ी-बड़ी गलतियां Chart Reading में कहाँ करते हैं। अगर आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये है 10 तारीख का चार्ट। लगभग मार्केट आधे घंटे एक घंटे पहले बंद होने के पहले 10 तारीख को बंद होने से पहले मार्केट एक बेरिश मोमेंटम फॉर्म कर चुका था, मार्केट नीचे आने लगा था। अभी आपसे मैं सवाल करूंगा कि फिर देखिए मार्केट यहाँ पे खुल गया, खुलने के बाद मार्केट अगले 2-3 मिनट के अंदर मार्केट नीचे चला आया और फिर मार्केट एक जगह पे आके ठहर गया। ठहरने के बाद अब आगे मार्केट क्या करेगा, ये सवाल अभी मैं आपसे करता हूं। मार्केट ने क्या किया उसको जरा अभी आपका जवाब होगा कि मार्केट यहाँ से और नीचे चला जाएगा, ज्यादातर लोग यही कहेंगे। पर मार्केट ने क्या किया उसको अभी जरा ध्यान से देखिए। मार्केट आहिस्ते आहिस्ते करके इस रेंज को तोड़ के ऊपर चला गया। अब जितने भी लोग यहाँ पर पुट लेके बैठे थे वो उनका तो यहाँ पर ऐसे हिट हो गया। अब सबसे ज्यादा लोग किस चीज को सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं <clears throat> कि मार्केट अगर कुछ देर आधा एक घंटा अगर मार्केट एक जगह पर रह जाए तो फिर मार्केट को हम यहाँ से, मार्केट जो भी दिशा लेता है, रिटेलर्स सबसे ज्यादा इन्हीं चीजों को फॉलो करता है। याद रखिए जो बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं वो भी कभी एक समय रिटेलर्स थे, तो वो जानते कि मार्केट को मैनिपुलेट कैसे किया जाए। यहाँ पर जितने भी लोगों ने यहाँ पे बाय किया, मार्केट को थोड़ी देर के लिए ऊपर लेके गया, लेकिन आप लोग एक बात भूल गए थे कि मार्केट का पीछे का जो दृश्य है, मैंने सबसे पहले आपको बताया कि मार्केट पिछले एक मार्केट के बंद होने से एक घंटे पहले मार्केट बेरिश था। <clears throat> मतलब यहाँ पर जब बड़े प्लेयर्स की एंट्री हुई एक दिन पहले, ज्यादातर लोगों ने यहाँ पे अपना जो प्रॉफिट है वो बुक नहीं किया है, छोड़ के रखा है। क्यों नहीं किया है? बड़े प्लेयर्स कभी ये नहीं, ये नहीं सोचते मार्केट बंद होना है पोजीशन एग्जिट कर दो, नहीं। बड़े प्लेयर्स तब तक होल्ड करते हैं जब तक उनका एसएल हिट नहीं होता है। चीजों को समझ-, समझिए। अब मार्केट जैसे ही खुला, बहुत सारे प्लेयर्स नए नए एंट्री किए सेलिंग के लिए, क्योंकि उन्होंने भी देखा ना कि यहाँ पे मार्केट ने बहुत अच्छा एक बेरिश मोमेंटम दिया है। और मार्केट जैसे ही खुला, बहुत सारे लोगों ने खुलने के साथ साथ ही एंट्री कर लिया, क्योंकि उनको कल के दिन मौका नहीं मिला। कहने का मतलब है कि मार्केट दो ताकतों से, दो प्रकार के ताकतों से मार्केट अपने आप को नीचे ले जा रहा है। सबसे पहले एक दिन पहले जितने भी सेलर्स आए कि मार्केट को नीचे लेके गए मार्केट के बंद होने से पहले।
वर्तमान दिन में जैसे मार्केट खुला, मार्केट को ताकत के साथ नीचे लेके गए। अब यहाँ पर क्या हुआ कि मार्केट को थोड़ा सा पैसा ज़्यादा चाहिए, यहाँ पे उन्होंने क्या किया, अब यहाँ पे रिटेलर्स को लुभाने के लिए मार्केट को पल भर के लिए ऊपर लेके गए ताकि यहाँ पे रिटेलर्स फंसे पहले। अब रिटेलर्स की संख्या यहाँ पे समय के साथ साथ, क्योंकि हम जानते हैं कि मार्केट जहाँ पे कंसोलिडेशन करेगा मार्केट में आपको तब तक बहुत अच्छा खासा फायदा मिलेगा। और लोग एक चीज़ भूल जाते हैं कि मार्केट जब बेरिश था तो मार्केट का ये जो क्लोजिंग पॉइंट था, जब तक इस क्लोजिंग पॉइंट से ऊपर मार्केट ट्रेड ना कर दे, करना शुरू कर दे, तब तक मार्केट में बड़ा मोमेंटम ऊपर की तरफ नहीं आएगा। यही पे उनको ट्रैप कर दिया जाता है। और आगे क्या होता है देखिए, आगे आहिस्ते आहिस्ते मार्केट थोड़ी देर रुकता है यहाँ पे पिछले दिन के क्लोज के लाइन में, और थोड़ी देर यहाँ पे रुकने के बाद सीधा मार्केट यहाँ से नीचे, आप देखिए कितना शानदार मार्केट नीचे चला गया है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पहले दिन मार्केट में जितने भी यहाँ पे सेलर्स उतरे थे, यहाँ पे उनका एसएल तो यहाँ पर लगा हुआ है और यहाँ पर नए सेलर्स और जुड़े, मतलब यहाँ इस लाइन के ऊपर अगर मार्केट जाता है तब जाके आपको ठीक ठाक बड़ा मोमेंटम बाइंग में दिखेगा, अदरवाइज नहीं दिखेगा। और मार्केट यही से रिवर्स कर गया है, यही से मार्केट रिवर्स कर गया है। इसका मतलब यह है कि जब तक आपको सेलर्स का ट्रैप समझ में नहीं आएगा, मार्केट में आप कभी भी बड़ा पैसा नहीं बना सकते हैं, चाहे मार्केट कंसोलिडेट करे या ना करे। इसलिए मार्केट के एक दिन पहले का अगर आप डेटा चेक करते हैं और पिछले एक घंटे का मार्केट पिछले एक घंटे में बंद होने से पहले कैसा उसका दिशा था, वो मार्केट को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। याद रखिएगा, ज़्यादातर मार्केट अगर पिछले दिन के एक घंटा अगर मार्केट बेरिश रहता है, ज़्यादातर मार्केट इसी तरीके से काम करने की कोशिश करता है। <clears throat> एक दिन पहले अगर आप चलते हैं दस तारीख को, तो दस तारीख को आपको क्या दिखाई देता है? देखिए, दस तारीख को हमें क्या दिखाई देता है कि मार्केट पिछले आधे घंटे में मार्केट का एक बेरिश, माफ कीजिएगा, एक बुलिश मोमेंटम फॉर्म हुआ। इसका मतलब कि यहाँ पे मार्केट बंद होने से पहले यहाँ पे बायर्स की संख्या बहुत ज़्यादा बन गई थी, इसलिए मार्केट अच्छा खासा ऊपर तक गया। अगले दिन क्या होता है, अगले दिन मार्केट खुलता है गैप अप, और गैप अप खुलने के साथ साथ ही यहाँ पे सेलर्स अटैक करते हैं। लेकिन सेलर्स अटैक करेंगे कब तक, क्योंकि यहाँ पे तो बाइंग हुआ ही है मार्केट के खुलने के साथ साथ। इनका एसएल कहाँ पे लगा है, यहाँ पे लगा हुआ है। यहाँ पे जितने बायर्स है इनका एसएल कहाँ पे है, यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये पूरी जोर लगाएंगे कि मार्केट को पिछले दिन के क्लोज के नीचे ना आने दिया जाए। अगर नीचे आ भी जाता है तो यहाँ पर जितने भी लोगों की एंट्री हुई है यही तक आएगा, उसके बाद मार्केट को वापस भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे मार्केट यहाँ पे गैप अप खुला और गैप अप खुलने के साथ साथ मार्केट नीचे आया। ज़्यादातर रिटेलर्स क्या सोचेंगे, अरे वाह वाह मार्केट भाग रहा है नीचे की तरफ। आपको पता है 95% रिटेलर्स की बात कर रहा हूं मैं, बड़े सेलर्स की नहीं, 95% रिटेलर जो होते हैं वो मोमेंटम के साथ ट्रेड करते हैं। मतलब जब मार्केट या तो बहुत तेज ऊपर भाग रहा होता है तब वो घुस जाएंगे अंदर, या मार्केट बहुत तेज नीचे गिर रहा तब वो घुस जाएंगे अंदर। तो सेलर्स को पता है कि रिटेलर्स का मनोभाव क्या है, वो लोग यही कहीं से एंट्री करेंगे और जैसे एंट्री करते हैं मार्केट यहाँ पे थोड़ी देर रुकता है, अगले ही कुछ ही पल के अंदर मार्केट बूम सीधा ऊपर, और छोटा मोटा ऊपर नहीं, साढ़े तीन सौ चार सौ पॉइंट मार्केट यहाँ से ऊपर चला गया है, जो मार्केट को वापस आने में बहुत समय लगे। उसका मेन कारण आप समझिए कि मार्केट एक दिन पहले कैसा था, बंद होने से पहले अच्छा खासा बुलिश था, और इसी चीज को मार्केट बहुत ज्यादा फॉलो करता है कि मार्केट एक दिन पहले मार्केट का रुझान क्या था। मार्केट हमेशा यही देखता है कि पिछले दिन कौन जीता, बायर्स जीते या सेलर्स जीते। इस बारे में आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और ये मार्केट के बंद होने से पहले पूरा दिन मार्केट क्या करता है वो बातें नहीं हो रही है, मार्केट बंद होने से पहले मार्केट का रुझान क्या है वो बहुत ज्यादा महत्व रखता है। इस बात को याद रखिएगा, बिल्कुल भी याद रखिएगा। आइए मैं आपको एक दिन और दिखा देता हूं। अब हम, अब तक हम बात कर रहे हैं दस तारीख, अब नौ तारीख का देखिए। नौ तारीख को हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हम नौ तारीख को वही देखते हैं, सेम चीज। आखिरी वक्त में मार्केट यहाँ से बुलिश हुआ, धीरे धीरे करके मार्केट ऊपर गया, आखिरी का आधा घंटा मतलब ये हुआ कि मार्केट में अच्छे खासे बायर्स की एंट्री हो चुकी थी, सेलर्स यहाँ पे नहीं है। और नौ तारीख को बिल्कुल वही घटना घटती है, क्या मार्केट गैप अप ओपन होता है, फिर मार्केट नीचे चला आता है, और मार्केट जैसे ही नीचे आता है यहाँ पर सीधे सीधे यहाँ पे सेलर्स की एंट्री हो जाती है, या हम यूं कहें कि रिटेलर्स की एंट्री होती, होती हो जाती है, और वो लोग सोचते हैं कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। मार्केट पिछले दिन के क्लोज तक आता है और क्लोज तक आने के बाद थोड़ी देर यहाँ पे कंसोलिडेट करता है, एक कैंडल नीचे गया था लेकिन कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा क्योंकि मार्केट में बायर्स यहाँ पर है, इस जगह से ज़्यादा मौजूद है। और मार्केट जैसे ही यहाँ तक पहुँचता है, मार्केट सीधा अगर आप देखेंगे तो मार्केट यहाँ से इक्यावन हज़ार से लेके आप देखेंगे तो मार्केट सीधा सीधा 600 पॉइंट कुछ वक्त के अंदर मार्केट यहाँ पे हासिल कर चुका है। इसका मतलब यह है कि मार्केट में जब आप आते हैं तो इन चीज़ों को ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है कि मार्केट पिछले दिन किस तरीके से ट्रेड किया था। अगर आप उस चीज़ को समझ नहीं पा रहे तो अभी मैंने आपको तीन दिन का दिखाया, एक दिन मैं आपके लिए छोड़ता हूं कि अगर आप आठ तारीख को ट्रेड करने के लिए आते तो फिर आठ तारीख को आप कैसे ट्रेड करते। यहाँ पर ज़रा चार्ट देखिए और समझने की कोशिश करिए। मार्केट आखिरी के आधे घंटे में मार्केट बहुत अच्छा बुलिश रहता है, मार्केट में अच्छा खासा हमने बुलिशनेस देखा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जितने भी बायर्स हैं सबके सब यहाँ पे बहुत एक्टिव है। मार्केट खुलता है, खुलने के बाद मार्केट गैप अप खुलता है, लेकिन खुलने के साथ साथ नीचे चला जाता है, लेकिन शुरुआती दौर से मार्केट में एक मोमेंटम ऊपर की तरफ है, नीचे की तरफ नहीं है। तो यहाँ से ये इस पूरा मैच कर रहा है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है, तो जितने लोग यहाँ से एंट्री करेंगे उनका फायदा ही होगा। अगर आप देखेंगे तो फिर मार्केट थोड़ी देर के बाद धीरे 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 करके मार्केट यहाँ से बहुत अच्छा खासा ऊपर चला ही गया है, बिल्कुल ऊपर चला गया है। और यही से हमको और एक सीख सीख मिलता है कि अगर आप यहाँ से बहुत सारे लोग पुल बैक का एक स्ट्रेटजी इस्तेमाल करते हैं, इंतज़ार करते हैं, तो वो पुल बैक यहाँ पे भी आ रहा है। मार्केट यहाँ से सीधा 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 ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद मार्केट दोबारा थोड़ा सा नीचे आता है और जहाँ पे मार्केट ठहर रहा था, मार्केट का एक स्ट्रॉन्ग कंसोलिडेशन था, मार्केट वहाँ पे आके रुका और धीरे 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 करके फिर मार्केट यहाँ से बहुत बढ़िया करके मार्केट प्राइस एक्शन के साथ ऊपर की दिशा में चला गया। तो ये जो छोटी-छोटी बातें हैं Chart Reading के मिस्टेक्स को अगर आप देखना चाहते हैं तो मिस्टेक्स को इसी तरीके से पकड़ा जा सकता है और एक दिन में नहीं होगा, लगातार ट्रेड लेते लेते होगा, ट्रेड को चार्ट को रीड करते करते होगा, एक दिन में कुछ भी नहीं होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।